दोस्तों, आज के वीडियो में आप देखेंगे astincutting का फार्मूला। ठीक है, मैंने astincutting बताई है और ये जो आस्तीन है मेरी 38 साइज के लिए है और ये आस्तीन है मेरी 34 साइज के लिए। तो दोनों में बाइसेप के हिसाब से आस्तीन की गोलाई कितनी रखना चाहिए, बाइसेप के हिसाब से आर्म होल को कितना चौड़ा रखना चाहिए, ताकि आप जब भी आस्तीन की cutting करेंगे आपका ब्लाउज का जो आर्म होल रहेगा ना एकदम बरोबर निकलेगा। अभी देखिए यहाँ पर आर्म होल कितना निकला हुआ है, यहाँ देखते हैं हम तो आर्म होल है 3 इंच और यहाँ देखते हैं हम आर्म होल तो 3 इंच है। ठीक है, तो दोनों में 3 इंच आया हुआ है आर्म होल, लेकिन बाइसेप के हिसाब से हमने यहाँ पर कितना बढ़ाया है कितना घटाया है, पूरा वीडियो देखिएगा, आपको पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा। आप इस मेथड से किसी भी साइज का ब्लाउज का astincutting कर सकते हैं। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका astincutting का बताने वाला हूँ। ठीक है, देखिए कई बार हमारे पास मेजरमेंट का ब्लाउज़ आ जाता है, लेकिन इस ब्लाउज़ से आपको क्या सीखना है वो बताने वाला हूँ पहले में। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, ब्लाउज़ का आर्म होल देखिए कंप्लीट हमको ब्लाउज का आर्म होल कैसे निकालना है अभी मैं आपको एक लाइन में बता देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ रखा, इस ब्लाउज़ की आस्तीन है, ऐसे सीधे रख लिया अपन ने और इस निशान को यहाँ निकाल लिए। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ये जो आर्म होल cutting करना है उसके लिए सबसे पहले आपको क्या देखना है, आपका बाइसेप कहाँ आता है, है ना। बाइसेप आता है 5 इंच पर। आस्तीन की लंबाई जहाँ पर 5 आती है ना, वहाँ पर कस्टमर का ये जो बाइसेप रहता है ना, ये आता है। ठीक है, यानी हमारी आस्तीन से शोल्डर तक आधा। ठीक है, तो यहाँ पर आता है बाइसेप, तो बाइसेप आता है 5 इंच पर। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, 5 इंच पर ऐसे इसको सीधे निशान को लगा लेंगे। ये कस्टमर की आस्तीन बरोबर है ना, लेकिन हमको आर्म होल परफेक्ट निकालना है, उसके लिए आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर एक मेजरमेंट लेंगे ऐसे, यहाँ पर आस्तीन की गोलाई कितने इंच है अपने पास, देखिए ध्यान से देखिए, 12 इंच। ठीक है, 6 दूनी 12 इंच। और ये जो ब्लाउज है इसकी आस्तीन गोलाई कितनी है, 13 इंच। ठीक है, तो हम अगर आस्तीन का बाइसेप निकालते हैं और बाइसेप निकालने के बाद जैसे 6 इंच पर हमारी आस्तीन आती है, तो इसके हिसाब से आपको cutting कैसे करना है चलिए मैं बताता हूँ। लेकिन उससे पहले मेजरमेंट बताता हूँ आपको। इस ब्लाउज़ का आर्म होल, इस ब्लाउज़ का आर्म होल है 16 इंच। ठीक है, और 38 साइज है तो ये 16.5 भी हो सकता है, लेकिन हम मान लेंगे 16 इंच। यहाँ पर एक निशान, आधा इंच हमारा रहेगा दबाव, और यहाँ से हम आस्तीन की लंबाई रखेंगे पाँच, ठीक है। आधा इंच दबाव का आस्तीन की लंबाई पाँच इंच। यहाँ पर ऐसे एक मार्क लगाएंगे जो कि एकदम सीधा होगा। एक मार्क यहाँ पर लगाएंगे जो कि हमारे दबाव के लिए होगा ना आगे। यहाँ पर से बारह इंच रखेंगे ऐसे। अब एक निशान ऐसे सीधा लगा लीजिए, ये लगा लिया हमने, बारह इंच है ये। यहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लीजिए, ये देखिए। अब एक मार्क कहाँ लगाएंगे आप, इस एक इंच बढ़ाया ना जो मैंने आगे, इसके ऊपर। अभी आपको क्या करना है, ऐसे रखना है। यहाँ पर आठ इंच है, जहाँ पर भी हमारा आठ जा रहा है वहाँ पर रख लीजिए ऐसे, और इस मार्क को ऐसे सीधा लगा लीजिए। अब ये जो आस्तीन है ना, इसको यहाँ मिलाएंगे इस तरह से, और एक स्केल लगाकर डेढ़ इंच हमारी मार्जिन। अभी इस निशान से डायरेक्ट यहाँ पर लगाएंगे। आपको डायरेक्ट कटिंग बता रहा हूँ, यहाँ पर फ्रेंच कर्व का कोई भी रोल नहीं रहेगा। अभी देखिए यहाँ पर से सेंटर कहाँ आ रहा है, ये सात, और इसका सेंटर आएगा साढ़े तीन और एक पॉइंट। यहाँ पर ये निशान लगा लीजिए। यहाँ से क्या कीजिए आप, हमेशा के लिए पॉइंट सेवन फाइव पर एक निशान लगाइए और आस्तीन को जैसे यहाँ से मिलाकर पॉइंट सेवन फाइव पर ले जाइए ऐसे। ये आ गया हमारा। यहाँ से लगभग पॉइंट सेवन फाइव दूर ऐसे रखिए, और ये जो निशान है ना हमारा, इसको ऐसे मिलाना है। ध्यान दीजिए कैसे मिलाना है, ऐसे। कभी भी यहाँ पर इतनी दूर से मिलाना है, एकदम पास जाके अगर दोनों भाग मिलाएंगे तो बैक बड़ा हो जाएगा और हमारा फ्रंट तरफ कम हो जाएगा। यहाँ पर पहले एक छटका लगाएंगे ऐसे, और यहाँ पर ये देखिए astincutting हो गई है। यहाँ पर एक ऐसे छटका लगाएंगे, एक छटका इस जगह पर लगा देंगे। अभी यहाँ सेंटर आ गया है, इसको ऐसे पलटा लीजिए। अभी यहाँ सेंटर से क्या करेंगे आप, इस जगह पर देखिए, ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये जो हमारा सेंटर आया ना, इसके ऊपर यहाँ रखेंगे, कितना है, दो इंच है, तो आधा इंच पर एक निशान लगाएंगे, यानी पॉइंट फाइव जीरो पर। और ये जो निशान है ना, इसको ऐसे मिला लेंगे यहाँ पर। और अब जैसे हमारे कैंची की नोक नीचे जा रही है ना, अब ऐसे घुमाना है जिधर हमारी ड्राइंग आएगी, ये देखिए। और यहाँ पर एक छटका, क्योंकि ये हमारा फ्रंट है। बस इसी प्रकार से आपको आस्तीन की कटिंग करना है। अभी देखेंगे यहाँ पर जैसे हमारा आर्म होल 16 इंच है ना, तो ये जो आस्तीन है हमारी 17 इंच भरेगी, क्योंकि मैं बताता हूँ ना आपको हमेशा, आज से नहीं कम से कम दो साल से मैं वीडियो डाल रहा हूँ, जब से बता रहा हूँ कि हमेशा आर्म होल वाले जो रहता है ना ब्लाउज का, उसको खींचना चाहिए और आस्तीन को धका के चढ़ाना चाहिए, तभी हमारे शोल्डर पर बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। अभी देखेंगे इसको सत्रह भरेगा, ये यहाँ पर आ रहा है सत्रह इंच में एक पॉइंट कम, ठीक है, लेकिन चल जाएगा, कोई बात नहीं। अभी देखिए ये मैंने आस्तीन बना दी है, आपको दिख रही है बिल्कुल कंप्लीट। इसी प्रकार से आपको हर साइज की astincutting कर लेना है। अभी मैं आपको कुछ साइज बदल कर भी कटिंग बताता हूँ, तो वो भी देख लीजिए, और आपको एक आस्तीन की कटिंग और बताता हूँ। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये हमारा ऊपर दबाव का आधा इंच हमारी मार्जिन जो सिलाई के लिए रहेगी वो यहाँ से पाँच इंच रखेंगे, यहाँ पर एक मार्क लगाएंगे, सवा इंच दूर पर एक मार्क जो दबाव के लिए होगा। यह आस्तीन जो हमने कटिंग की ये 38 साइज के लिए थी। अब हम एक astincutting करेंगे 34 साइज के लिए। तो 34 साइज में जो हमारा बाइसेप रहता है ना, वो आता है 11 इंच, यानी साढ़े पाँच यहाँ रखेंगे, ठीक है। अभी क्या करना है आपको, यहाँ पर रखने के बाद में सीधा निशान लगाना है 11 पर, ऐसे, क्लियर है। यहाँ से एक इंच बढ़ाइए ऐसे, ये भी हमारा क्लियर हो गया है। अब 34 साइज में हमारे को आर्म होल चाहिए 15 इंच, ठीक है, कंप्लीट 15 इंच हमको आर्म होल चाहिए। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, ऐसे रखेंगे, देखिए साढ़े सात, साढ़े सात जहाँ जा रहा है वहाँ पर रख लीजिए ऐसे, कहाँ जा रहा है, इस जगह पर, तो यहाँ पर एक मार्क लगा लीजिए। अब इस निशान को सीधा रख लीजिए, ठीक है। यहाँ से जो बाइसेप का निशान है इससे ऐसे मिलाना है, यहाँ पर से इस प्रकार से मिला देना है, ठीक है। अभी आपको यहाँ पर रखना है, यहाँ से ऐसे रखना है। ये है 34 साइज की आस्तीन। अब इसका आर्म होल मुझे कंप्लीट 15 चाहिए, तो ये तैयार कटने के बाद कितना आएगा, 16 इंच। अब यहाँ से ऐसे रखिए, कितना आ रहा है, साढ़े छः, तो सवा तीन पर एक निशान लगाएंगे, यहाँ पर सीधे चाक से अभी देखिए यहाँ पर ऊपर ऐसे रखेंगे और कितने पर लगाना है निशान, पॉइंट सेवन फाइव पे, यानी पौन इंच पर। अभी यहाँ से एक, ये जो इसका दोनों का आधा हिस्सा आता है ना लगभग, ऐसे भी अपन निकाल सकते हैं। देखिए जैसे डेढ़ इंच पर, यहाँ पर डेढ़ इंच से आपको इसकी गुलाई चालू कर देनी है, ऐसे ऐसे, ठीक है। ये मैंने गुलाई यहाँ तक लेके आ गया हूँ। अब क्या करेंगे आप, यहाँ से यहाँ से पॉइंट सेवन फाइव पर निशान लगाएंगे और इस गुलाई को सीधे ऐसे मिला देंगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे, ज़्यादा बहुत टेंशन का काम नहीं है, बहुत आराम से आपकी आस्तीन कट जाएगी। और अगर इस निशान को हम डायरेक्ट यहाँ ले जाकर ये देखिए ऐसे मिलाएंगे तब क्या होगा, अभी आपको cutting के बाद बताता हूँ। पहले मैं इसको cutting कर लूँगा। अभी देखिए हमको यहाँ पर देना क्या है, अंदर वाला गड्ढा जो कि फ्रंट का होगा, यहाँ से आप पॉइंट सेवन फाइव पर निशान लगा लीजिए और इसको cutting कर दीजिए। ऐसे मिलाइए यहाँ तक और यहाँ से ऐसे सीधे। अभी देखिए यहाँ से सेंटर उठा लीजिए। अभी ये हो गई हमारी astincutting. अभी देखिए क्या दिक्कत आती है, यहाँ ऐसे रखेंगे ना हम, ये देखिए जब यहाँ पॉइंट सेवन फाइव जैसे ये यहाँ पर, अगर यहाँ तक हम दोनों को साथ में नहीं लाएंगे तो जब हम आस्तीन चढ़ाते हैं ना बैक पर, तो कई लोगों की कमेंट आती है कि बैक तरफ बढ़ जाता है, फ्रंट तरफ कम हो जाता है, वो आस्तीन कटने के वजह से ही होता है, ठीक है। तो आस्तीन को कम से कम पॉइंट सेवन फाइव तक मिलाकर निकालेंगे। और देखिए कैसे मिलाना है, यहाँ रखेंगे ऐसे, ठीक है। अब ये दोनों बरोबर आएगा, बैक भी हमारा बरोबर आएगा, फ्रंट भी बरोबर आएगा, और जब ब्लाउज पे जोड़ेंगे तो ब्लाउज की जोड़ाई भी हमारी बिल्कुल कंप्लीट बरोबर हो जाएगी। क्योंकि मैंने दो साइज की cutting बताई है आपको, दोनों में आपको एक चीज़ सिमिलर दिखेगी, मतलब बरोबर। यहाँ पर देखिए ऐसे, ये पाँच इंच है और ये भी पाँच इंच है। दोनों आस्तीन आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन अवश्य दबाना ऑल के ऑप्शन के साथ। तब तक के लिए मिलते हैं, बाय।